नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। गाइस, Reasoning के टॉप टेन क्वेश्चन करेंगे जो कि आपके हरियाणा पुलिस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो क्वेश्चन को करने से पहले निर्देश में देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। निम्नलिखित दिए गए प्रश्नों में अक्षरों अंकों की एक श्रृंखला दी गई है। इन श्रृंखलाओं में एक या दो अक्षर को लुप्त कर दिया गया है तथा उनके स्थान पर प्रश्नवाचक चिन्ह मतलब क्वेश्चन मार्क दर्शाए गए हैं। दी गई श्रृंखला का ध्यान से अध्ययन करके नीचे दिए गए पांच विकल्पों में से उस विकल्प का वो ज्ञात कीजिए जो कि श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर उपयुक्त बैठती है। ओके, तो गाइस देखिए पहला क्वेश्चन है, इसमें ये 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 और ये और ये दिया है और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा। तो कैसे करेंगे आपको बता देता हूँ। गाइस देखिए अगला क्वेश्चन, तो पहला क्वेश्चन जो है इसका पहले का पी से हमें बनाना है क्यू। पी के बाद क्या आता है आपको पता होगा अल्फ़ाबेट में, मतलब वर्णमाला में पी के बाद आता है क्यू, क्यू के बाद आता है आर, आर के बाद आता है एस, फिर एस के बाद आता है टी। तो टी के बाद क्या आएगा यू. ओके, तो गाइस देखिए यू किस में किस में है आपका सी में भी है और डी में है, लेकिन बी और ए में नहीं है, तो आपका आंसर सी या डी में से एक हो सकता है। अब देखिए जेड से हमें बनाना है बाई, मतलब उल्टा जा रहे हैं, एक अंक पीछे जा रहे हैं, ओके, घटते हुए जा रहे हैं। मतलब जेड का होता है आपका छब्बीस और बाई का होता है पच्चीस। अब देखिए बाई से आप एक्स बना रहे हैं, बाई का होता है पच्चीस, एक्स का होता है चौबीस। अब देखिए एक्स से डब्लू बना रहे हैं, एक्स का होता है चौबीस, डब्लू का होता है तेईस। अब डब्लू से वी बना रहे हैं, यू वी वाला, डब्लू का होता है तेईस, वी का होता है बाईस। अब एक और फिर घटाएंगे, बी का होता है बाईस, बाईस से घटाएंगे तो यू, तो मतलब डबल यू आपका हो गया। तो सी और डी में डबल यू किस में, केवल इसमें, पहले और ए और बी पहले ही कट हो चुके थे, लेकिन सी में आपका यू भी आ रहा है, लेकिन डी में आपका यू यू आ रहा है, लेकिन आपको ने क्या निकाला था यू यू. ओके, अब आगे हल करने की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि सी में है नहीं डबल यू, तो और डी में है, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। जो है आपका दूसरा, इसमें ये है, फिर इसके बाद ये, फिर ये, ये, ये और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है। तो कैसे निकालेंगे, तो देखिए ए से हमें बनाना है सी, मतलब पहले पहले अल्फ़ाबेट सभी को उठा लेंगे। तो ए का होता है एक और सी का होता है आपका तीन, तो कितना ऐड हुआ, प्लस का दो ऐड हुआ। ओके, अब बनाना है सी से ई, सी का होता है तीन और ई का होता है फाइव, तो कितना ऐड हुआ, प्लस का दो। अब ई से हमें बनाना है जी, तो ई का होता है आपका फाइव और जी का होता है सेवन, तो कितना ऐड हुआ, प्लस का दो। अब जी से हमें आई बनाना है, जी का होता है सेवन, आई का होता है नाइन, तो कितना ऐड हुआ, प्लस का दो, तो आगे भी दो ऐड होगा। आई का होता है नौ, नौ में दो ऐड करेंगे तो इलेवन, इलेवन किसका होता है आपका के का, तो आगे भी दो ऐड कर देंगे तो के हो जाएगा आपका। पहला अल्फ़ाबेट आपका मिल गया के, तो के इसमें आ रहा है और इसमें आ रहा है, लेकिन सी और डी में नहीं आ रहा, तो ये ऑप्शन सी और डी कट जाएंगे। ओके।
अब देखिए पी से हमें बनाना है क्यू, दूसरे दूसरे सभी के अल्फ़ाबेट उठाएंगे। पी से बनाना है क्यू, पी के बाद क्या आता है क्यू, क्यू के बाद क्या आता है आर, मतलब अल्फ़ाबेट मतलब वर्णमाला में आपके सीरियल वाइज से चल रहे हैं। पी क्यू आर, फिर एस, फिर टी आया, टी के बाद क्या आएगा आपका यू. ओके, तो गाइस के यू आपका मिल गया। तो के यू आपका पहले और दूसरे में किस में किस में है, केवल ऑप्शन ए में, बी में आपका के भी है तो ये भी कट, सी और डी पहले ही कट हो चुके हैं, तो आगे आप करने के हल करने की कोई ज़रूरत नहीं, तो आपका आंसर हो गया ऑप्शन ए। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है तीसरा, हमें यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा। तो सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठाएंगे, जी से बनाएंगे एफ, जी का कितना अल्फ़ाबेट कोड होता है सात, एफ का होता है सिक्स, तो कितना घटा माइनस का एक। अब एफ से हमें बनाना है ई, एफ का होता है सिक्स, ई का होता है फाइव, तो कितना घटा माइनस का एक। अब ई से हमें बनाना है डी, ई का होता है फाइव, डी का होता है चार, तो कितना घटा माइनस का एक, तो आगे भी एक घटेगा, तो चार में से एक घटाएंगे तो आपका आएगा तीन, तीन किसका होता है सी का, तो आपका सी आ गया है। यहाँ पे पहला अल्फ़ाबेट जो हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। तो गाइस देखिए सी आपका सी में भी है, डी में भी है, लेकिन ए और बी में नहीं है, तो पहला और दूसरा कट हो जाएगा और सी और या डी में से आपका एक आंसर होगा। ओके, अब देखिए टी से हमें बनाना है एस, तो गाइस देखिए टी का होता है ट्वेंटी, एस का होता है उन्नीस, तो कितना घटा माइनस का एक। अब एस के बाद आर है, एस का होता है उन्नीस, आर का होता है अठारह, कितना घटा माइनस का एक। अब आर से क्यू बनाना है, आर का होता है अठारह, क्यू का होता है सत्रह, तो कितना घटा माइनस का एक, तो आगे भी एक घटेगा, सत्रह से एक घटाएंगे तो आपका क्या मिलेगा सोलह, सोलह किसका होता है पी का। ओके, तो गाइस आपका पहला अल्फ़ाबेट मिला था सी और दूसरा मिला आपका पी। अब देखिए ऑप्शन सी और डी में सी पी किस में है, तो इसमें आ रहा है, आगे का हल करने की कोई ज़रूरत नहीं, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए अगला जो क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल सा है, इसमें आपको यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा। तो गाइस देखिए पहले में जेड है, स्टार्टिंग का पहला अक्षर, इसमें के है और इसमें डब्लू है, इसमें क्यू है। तो अगर आगे का अगर यहाँ का पहला वाला अल्फ़ाबेट मिल जाए तो आपको हल करने की कोई ज़रूरत नहीं, आप तुरंत आंसर लगा दीजिएगा। ओके, अब देखिए कैसे पहला पहला अल्फ़ाबेट उठाएंगे, ई से बनाना है के, ई का होता है फाइव, के का होता है इलेवन, तो कितना ऐड हुआ प्लस का छः। अब देखिए के से क्यू बनाना है, के का होता है इलेवन और क्यू का होता है सत्रह, तो कितना ऐड हुआ प्लस का छः, तो आगे भी छः ऐड होगा। तो क्यू से हमें अगला अल्फ़ाबेट बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्यू का होता है अल्फ़ाबेट कोड सत्रह, तो छः ऐड कर देंगे तो क्या मिलेगा ट्वेंटी थ्री। तो ट्वेंटी थ्री किसका होता है आपका डब्लू का, तो यहाँ पर पहला अल्फ़ाबेट हो जाएगा डब्लू, और डब्लू देखिए चार ऑप्शन में से किस में आ रहा है, ऑप्शन डी में। आगे आप सॉल्व करने की कोई ज़रूरत नहीं, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है पाँचवा, यहाँ पर बताना है कि कौन से अल्फ़ाबेट आएंगे। चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, तो कैसे करेंगे कर लेते हैं हम लोग। के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठाते हैं, ए से बनाना है सी, ए का अल्फ़ाबेट कोड क्या होता है? एक, सी का होता है थ्री, तो कितना ऐड हुआ? प्लस का दो। अब देखिए सी से बनाना है ई, सी का होता है थ्री, ई का होता है फाइव, तो कितना ऐड हुआ? प्लस का दो। अब आगे भी दो ही ऐड होगा, तो पाँच में दो ऐड करेंगे तो सात, सात किसका अल्फ़ाबेट होता है? तो आपका ये होता है जी का। अब देखिए जी किसमें किसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है तो ये कट, इसमें नहीं आ रहा तो ये वाला कट हो जाएगा। बी में भी नहीं जी आ रहा पहला अल्फ़ाबेट, क्योंकि इसमें पहला अल्फ़ाबेट जी एच आ रहा है तो ये भी कट। अब सी में देखिए इसमें भी एच आ रहा है तो ये भी कट। डी में आपका आ रहा है जी, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। क्योंकि अगर आपका पहला अल्फ़ाबेट मिल जाता है तो आप आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। अब आगे आप सॉल्व करने की कोई ज़रूरत नहीं, आप ऐसे ही देख के आंसर लगा सकते हैं। ओके, तो ये वाला आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। छठा क्वेश्चन है, आपके नंबर दिए गए जैसे पाँच कामा अठारह कामा इकतीस कामा चौवालीस कामा सत्तावन, और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, तो कैसे निकालेंगे? सिंपल सा है, पाँच से अठारह बनने में कितना ऐड हुआ? प्लस का तेरह। अब देखिए अठारह से इकतीस बनने में कितना ऐड हुआ? प्लस का तेरह। अब इकतालीस सॉरी इकतीस से चौवालीस बनने में कितना ऐड हुआ? प्लस का तेरह। चौवालीस से सत्तावन बनने में कितना ऐड हुआ? प्लस का तेरह। तो आगे भी आपका प्लस का तेरह ऐड होगा, तो सत्तावन में अगर तेरह ऐड कर देते हैं तो ये दस की जीरो हासिल लगा एक, छः और सात, तो आंसर हो जाएगा सत्तर। तो option A is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। गाइस अगला क्वेश्चन जो है आपका, देखिए यहाँ पर बताना है कि कौन सा नंबर आएगा। इतने सारे नंबर दिए गए हैं तो कैसे करेंगे? तो इस टाइप के क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन आ जाते हैं, कभी कभार क्या होता है कि चार भी क्वेश्चन आ जाते हैं। तो आपको पूरा सेट लगाना है और आंसर आपको कमेंट करके बताना है। तो गाइस देखिए छः से ग्यारह बनाएंगे तो आपने एक तरीका करेंगे कि छः से ग्यारह बनाना है, तो क्या करेंगे आप पाँच को ऐड कर देंगे। ओके, तो पाँच ऐड किया। अब ग्यारह से अठारह बनने में कितना ऐड हुआ होगा? प्लस का सात ऐड हुआ। अब देखिए अठारह से सत्ताईस बनना है तो कितना ऐड हुआ? प्लस का नौ। अब सत्ताईस से अड़तीस बनना है तो कितना ऐड हुआ? प्लस का ग्यारह। अब देखिए गाइस पाँच और सात के बीच अंतर कितने का है? दो का। सात और नौ के बीच अंतर कितने का है? प्लस का दो। नौ से ग्यारह के बीच अंतर कितने का? प्लस का दो। आगे भी दो का अंतर होगा तो इस दो को ग्यारह में ऐड करेंगे तो नेक्स्ट संख्या जो होगी वो होगा तेरह। तो ग्यारह और तेरह के बीच कितने का अंतर हो जाएगा फिर? दो का। अब इस तेरह को आप अड़तीस में ऐड कर दीजिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा। तो अड़तीस में अगर तेरह ऐड करते हैं तो आपका क्या आएगा? आठ तीन ग्यारह की है एक, हाथ लगा एक, चार पाँच, मतलब फिफ्टी वन। तो आंसर हो जाएगा option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल सा है, आपको यहाँ पर बताना है कि क्या आएगा, कौन सा नंबर आएगा। तो कैसे करेंगे? देखिए एक सौ नब्बे से एक सौ पैंसठ मतलब घट रहा है, तो कितना घट रहा है? माइनस का ट्वेंटी फाइव, माइनस का पच्चीस आपका घटा। इसके बाद एक सौ पैंसठ से एक सौ चालीस बनाना है तो कितना घटा? माइनस का ट्वेंटी फाइव। अब देखिए एक सौ चालीस से एक सौ पंद्रह बनाना है तो इसमें कितना घटा? माइनस का ट्वेंटी फाइव।
अब 115 से 90 बनाना है तो कितना घटा, माइनस का 25। तो सभी में 25 25 घट रहा है तो आगे भी 25 घटेगा। तो इस 25 को 90 से अगर घटाएंगे, 90 में 25 घटाएंगे तो कितना आएगा, देखिए 10 में से 5 गए 5 हासिल लगा, 10 में से 5 गए 5 और 8 में से 2 गए तो 6, तो आपका बचा यहाँ पे 65 आएगा। अगली जो संख्या होगी, मतलब जो हमें बताना है क्वेश्चन मार्क की जगह, तो आपका हो जाएगा 65। तो आंसर हो जाएगा option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए अगला जो क्वेश्चन है नौवां, बहुत बहुत ही सिंपल सा है। और देखिए इसमें 430, 380, 335, 295, 260, 230 और यहाँ पे है क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पर निकालना है कि कौन सा नंबर आएगा गाइस। तो कैसे करेंगे, 430 से 380 बनना है तो क्या हो रहा है, घट रहा है। तो कितना घट रहा है, माइनस का 50 घटा। ओके, अब गाइस देखिए 380 से 335 बन रहा है तो कितना घट रहा है, माइनस का 45 घट रहा है। अब देखिए 335 से 295 घट रहा है तो कितना घट रहा है, माइनस का 40 घट रहा है। अब 295 से 260 बन रहा है तो कितना घट रहा है, माइनस का तीस, सॉरी माइनस का 35 घट रहा है। अब 260 से 230 बनना है तो कितना घट रहा है, माइनस का 30। तो क्या देखिए पहले था 50 घट रहा था, फिर 5 कम किए 45, फिर 5 कम किए 40, फिर 5 कम किए 35, फिर 5 कम किए 30, तो आगे भी 5 कम करना पड़ेगा। तो आगे कितना घटेगा, माइनस का 25। तो यहाँ पर आएगा माइनस का 25, इस माइनस पच्चीस को 230 से घटा देंगे तो 230 में 25 घटाएं तो आपको कितना मिलता है, 205। ओके, तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी 205। और आज का लास्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन जो बनता है बहुत ही सिंपल सा है, यहाँ पर बताना है क्वेश्चन मार्क क्या है। तो कहते देखिए आठ कामा बत्तीस, मतलब क्या हो रहा है, आप दिमाग लगा सकते हैं कि मल्टीप्लाई हुआ, फिर 32 से डायरेक्ट 128, तो आपका श्योर हो चुके हैं कि आपका मल्टीप्लाई हुआ ही होगा। अब 128 से 512, इसमें भी मल्टीप्लाई हुआ, उसके बाद 2048 मतलब मल्टीप्लाई। ओके, तो देखिए 8 से 32 बनने में कितने का मल्टीप्लाई हुआ, 4 का, आठ चक्कू बत्तीस होता है। अब देखिए 32 से 128 बनने में कितने का मल्टीप्लाई हुआ, 4 का मल्टीप्लाई, बत्तीस चक्कू एक सौ अट्ठाईस। अब अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस से पाँच सौ बारह बनने में कितने का मल्टीप्लाई, 4 का मल्टीप्लाई। अब 512 से 2048 बनने में कितना मल्टी, कितने का मल्टीप्लाई, 4 का मल्टीप्लाई। मतलब सभी में मल्टीप्लाई होता जा रहा है, तो आगे भी यही पैटर्न फॉलो करना पड़ेगा। तो 2048 में 4 का मल्टीप्लाई अगर करते हैं तो आपका कितना आएगा, चार अट्ठे बत्तीस की दो हासिल लगा तीन, चार चक्कू सोलह और तीन उन्नीस की नौ हासिल लगा एक, और एक ये चार दूनी आठ, तो आपका आंसर आएगा 8192। तो आंसर हो जाएगा option D is right answer. I hope आपको समझ में आया होगा। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।